गाइस मेरा बताया हुआ सिरफ ये 10 रुपे का एक गिलास रोजाना सुभाउट कर खाली पेट पीलीजे आपके पेट की चरबी बिल्कुल गायब हो जाएगी आपका चाहे लोवर बेली है या अपर बेली है या आपके शरीर में जहां भी फैट है अगर आपका ब्रा फैट बहुत जादा है आपका थाई फैट बहुत जादा है आपकी आम्स बहुत जादा है तो उनका फैट भी रिड्यूस हो जाएगा लेकिन इसको आपको लेना है लगातार एक महीना एक महीना अगर आपको मैं खुद अपने मुझ से बोल रही हूँ तो डिफिनेटली एक महीन और अगर आपको वो seriously follow करनी है तभी मेरा वीडियो आगे देखना नहीं तो कोई फायदा नहीं है क्योंकि मैं आप लोगे की कमेंट से बहुत जादा परिशान हो आप पोलतियों की result नहीं आया result में आप अपने रेगुलर्टी चेक करो आप एक टाइम टेबल बनाओ पेपर पर लिख कर आप सामने अपने दिवार पर चिपका कर रखो कि हाँ आपने डे वन डे टू डे थी आपने रेगुलर्टी पिया है और उसमें टिकमा करते रो जब आप इसे चीज में अपना नियम बना लेंगे तो डेफिनेटली आपको वो चीज रेजर्ट देगी ही देगी मैं इतने बड़े प्लाटफॉर्म पे इतनी बड़ी फामली मेरी हो चुगी अगर मैं आप लोगों से कोई चीज शेर कर रही हूं तो डेफिनेटली मैं इस पर डाम शूर होंगी कि मेरी फामली अगर उसको पेगी तो उसको रिजल्ट मिलेगा ही मिलेगा तो मैं इस ट्रस को ब्रेक नहीं कर सकती तो मेरे लिए बहुत चालेंजिंग हो जाता है इस प्लाटफॉर्म पे कोई भी रेमिडी बताना जब तक वो एफेक्टिव नहीं होगी डेफिनेटली मैं आपसे कभी शेर ही नहीं कर सकती ठीक है वीडियो जाल लेते हैं क्या है वो रेमिडी कैसे बनाना है सिरफ 10 रुपे का इगलास तो आप एफोर्ट करी सकते हो अप आपको में थकान रहती है यह आपके बाल जढने लगे हैं यह आपकी स्किन समय से पहले बूडी हो रही है तो यह सारी परिशानियों को भी वो जड़ से खतम करेगा तो सोचिए कितना जादा एफेक्टिव याज का मेरा रेमिडी तस रुपे में आपको हर चीज मिल रही ह आपके शरीर का proper detoxification भी होगा आपकी शरीर अंदर से क्लिंज भी होगा और आपके शरीर में ऐसे चेंजिस भी आएंगे अपके स्किन पर बहुत अच्छा ने खार आने लगेगा इसको पीने के बाद में तो चलिए जानते हैं लेकिन उसे पढ़े अगर अगर मेरे चैनल प पतियां और साथ में रॉक सॉल्ट इन सब चीजों को आपने लेना है अब आपने मिक्सी का जार लेना है गीए को अच्छे से धोने के बाद चील लेना है चिनने के बाद के चोटे-चोटे तुकुडे आपने ग्राइंडर में डाल देने हैं बीट रूट को आपको छिल कर ग्राइंडर में डाल देना है दो टमाटर को आपको अच्छे से धोने के बाद काट कर ग्राइंडर में डाल देना है इसके साथ आपने क्या करना है जिंजर को आपने अच्छे से धो कर उसको कद्दू कस करके आपने बीच में आड कर देना है साथ में पुदीने के पतिया डालनी है और थोड़ा सा पानी डाल कर आपको इसको अच्छे से एक प्रौपर स्मूदी बना लेनी है nteक हैं अब आपकी स्मूदी बनकर टैयार हो चुकी है इस स्मूदी में आप डालेंगे थोड़ा सा रौक सॉल्ट टेस्ट के लिए या फिर आप डाल सेते हैं चाट मसाला अब इस स्मूदी को आपने रोजाना एम्टी स्टमक यानि खाली पेट आपको इसको पीना है अगर आप इसको लगातार पीते हैं तो मैं आपको चालेंज करती हूँ कि इस रेमेडी को पीने से पहले अपना हुमोगलोबिन, अपने जोडों का दर्थ और अपने फेस की जो रंगत है वो जरूर नोटिस कर लेना अगर आप इस सारी चीजे अपने बेली फैट के साथ नोटिस कर लेंगे तो आपको दिखेगा एक महीने बाद क्या दिखेगा वो सुनते जाहिए आपका बेली फैट बहुत जादा रिड्यूस हो चुका होगा कम से कम आपके बेली फैट में दो से तीन इंचिस लूज हो चुके होगी आपको huge difference फील होगा इसके साथ साथ आपके skin जो थी पहले बिल्कुल मुर्जाई होई थी डल थी बुड़ापा आ गया था वो बिल्कुल खतम हो जाएगा आपके skin बिलग सी रॉनक आ जाएगी ग्लो आ जाएगा इसके साथ आपको अगर digestion जेरेट कोई भी समस्या थी अगर आपको थारेड है, PCOS, PCOD उस टाइम पर वेट लॉस करना बहुत ही मुश्किल हो जाता है हमें पानी भी फुला देता है तो यह आपके उस चीज में यानि थारेड में या PCOS, PCOD में हेल्प करेगा तो प्लीज गाइज इस रेमेडी को एक महीना पीएं और उसके बाद कमेंट करके बताएं कि आपके उपर इसका क्या रिजल्ट रहा क्योंकि घिया जो होता है वेट लॉस के लिए बहुत इफेक्टिव है और मिंट जो होता है हमारे pimple, acne से हमारी skin को fight करता है हमें ठंडग देता है हमारे शरीर को rock salt हमने स्वाद के नुसा राट कर रहा है तो अगर आपको diabetes भी है तो भी आप इसको पी सकते हैं या कोई भी बिमारी है तो आप इसको ले सकते हैं अपने बच्चों को भी ये दें और फिर देखे उनका दिमाग, उनकी skin, उनका body कितना अच्छा ग्रो करेगा तो ऐसी तुरीन देखने के लिए मेरे साथ जुड़े रहें, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, बाई, टेक किर इन, स्टेए हल्दी